Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys, आज की वीडियो में सेंटेंसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं और अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। गाइस चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे ये लड़का इससे पूछ रहा है कि तुम लव पोएट्री कब से पढ़ने लगी। Since when did you start reading love poetry. Since when did you start reading love poetry. तुम लव पोएट्री कब से पढ़ने लगी। ऐसी किताबें पढ़ने से आईक्यू नहीं बढ़ता। Such books don't increase your IQ level. Such books don't increase your IQ level. ऐसी किताबें पढ़ने से आईक्यू लेवल नहीं बढ़ता। सॉरी, मैंने इस टाइम पे डिस्टर्ब किया। तो ये लड़की इसके घर पर आती है रात के समय, तो बोल रही है कि sorry for disturbing you at this hour. Sorry for disturbing you at this hour. Sorry, मैंने इस टाइम पे डिस्टर्ब किया। आगे देखते हैं गाइज, तो ये एक्सरसाइज कर रहा था इस टाइम पे, तो ये लड़की बोल रही है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस समय कोई व्यायाम कर रहा होगा। I didn't expect that anyone would be exercising at this hour. I didn't expect that anyone would be exercising at this hour. कहने का मतलब है कि मुझे उम्मीद नहीं था कि इस टाइम पे कोई एक्सरसाइज कर रहा होगा। I didn't expect that anyone would be exercising at this hour. तभी ये लड़का बोल रहा है कि मुझे भी उम्मीद नहीं थी कि तुम इस समय मुझसे मिलने आओगी। Even I didn't expect that you would come see me at this hour. Even I didn't expect that you would come see me at this hour. मुझे भी नहीं उम्मीद थी कि तुम इस समय मुझसे मिलने आओगी। Even I didn't expect that you would come see me at this hour. इस समय आना पड़ा ताकि मुझे कोई देख न ले। I had to come at this hour so that no one sees me. I had to come at this hour so that no one sees me. इस समय आना पड़ा। I had to come at this hour, मुझे इस समय आना पड़ा। So that no one sees me, ताकि मुझे कोई देख ना ले। अगर पापा को पता चला तो वो मेरी खाल उतार देंगे। If dad finds out he will skin me alive. If dad finds out he will skin me alive. अगर पापा को पता चला तो वो मेरी खाल उतार देंगे। He will skin me alive. और तुम भी इतने टाइम से लाइब्रेरी नहीं आए। And you haven't been to the library for a long time. And you haven't been to the library for a long time. और तुम भी इतने टाइम से लाइब्रेरी नहीं आए, इसलिए मुझे तुम्हारे घर पे आना पड़ा। So I had to come here. So I had to come here, यानी कि इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा। So I had to come here. यहाँ पे लड़की बोल रही कि और तुम भी इतने टाइम से लाइब्रेरी नहीं आए। And you haven't been to the library for a long time, so I had to come here. इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा। यहाँ, यहाँ का मतलब घर पे, इसलिए मुझे तुम्हारे घर आना पड़ा। एक्चुअली मुझे तुमसे एक हेल्प चाहिए थी। Actually I needed your help. Actually I needed your help. Actually मुझे तुमसे एक हेल्प चाहिए थी। I needed your help. तो इस टाइम इसकी गर्लफ्रेंड भी आ जाती है, तो ये बोले कि हमें ब्रेकअप नहीं करना चाहिए था। We should not have broken up. We should not have broken up. हमें ब्रेकअप नहीं करना चाहिए था। We shouldn't have broken up. मैंने फ़ोन पर क्या क्या अनाप शनाप बोल दिया। I said really stupid things over the phone. I said really stupid things over the phone. मैंने फ़ोन पर क्या क्या अनाप शनाप बोल दिया। यहाँ पे क्या क्या का मतलब है कि बहुत कुछ उल्टा सीधा बोल दिया। I said really stupid things over the phone. आगे बोल रहे कि लगता है तुमने बहुत एक्सरसाइज किया है। Seems like you did a lot of exercise. Seems like you did a lot of exercise. लगता है तुमने बहुत एक्सरसाइज किया है। Seems like you did a lot of exercise. तुम्हें लगता है मुझे कुछ समझ नहीं आता। Do you think I don't understand. Do you think I don't understand. तुम्हें लगता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आता। Do you think I don't understand. क्या मैं तुम्हें एक बेवकूफ़ दिखती हूँ? Do I look like an idiot to you. Do I look like an idiot to you. क्या मैं तुम्हें एक बेवकूफ़ दिखती हूँ? तो ये गाइज इसलिए बोल रही है कि यहाँ पे ये जो लड़की आई है उस लड़की को देख के बोल रही है कि यहाँ पे क्या चल रहा है मैं सब समझती हूँ, तुम्हें लगता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आता। Do you think I don't understand. Do I look like an idiot to you. क्या मैं तुम्हें एक बेवकूफ़ की तरह दिखती हूँ? ये लाइन मारने आई है, रोज मिलती हूँ मैं ऐसी लड़कियों से। She is here to hit on you. She is here to hit on you. ये लाइन मारने आई है, यानी कि ये तुम्हें लाइन मारने आई है। She is here to hit on you. रोज मिलती हूँ मैं ऐसी लड़कियों से। I meet with such frumps every day. I meet with such frumps every day. रोज मिलती हूँ मैं ऐसी लड़कियों से। गाइस फ्रम का मतलब होता है कि गंदे पुराने ढंग की औरत जो पुराने पुराने कपड़े पहनती हो, पुराने ख्यालात की, जो पुराने फैशन की कपड़े पहनती हो। तो यहाँ पे वही बोल रही कि ऐसी लड़कियों से मैं रोज मिलती हूँ, ये लाइन मारने आई है तुम्हें। She is here to hit on you. तब यहाँ पे ये लड़का बोले कि इससे माफ़ी मांगो। तब ये लड़की बोल रही तुम्हें लगता है कि मैं इस बहन जी से माफ़ी मांगूंगी। You think I will apologise to this frump. You think I will apologise to this frump. तुम्हें लगता है कि मैं इस बहन जी से माफ़ी मांगूंगी। तो गाइज यहाँ पे भी फ्रम का मतलब वही है कि पुराने जो पुराने जो लड़कियाँ होती हैं पुराने पुराने कपड़े पहनती हैं, ओल्ड फैशन के कपड़े पहनती हैं। तो यहाँ पे इसको एक ताना मार रही है कि इस बहन जी से, इसलिए बोल रही है कि ये पुराने ज़माने के कपड़े पहनती है, तो इसलिए बोल रही है कि तुम्हें लगता है कि मैं इस बहन जी से माफ़ी मांगूंगी। You think I will apologise to this frump. तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए, बहुत खून बह रहा है। You should go to a hospital, you are bleeding. You should go to a hospital, You are bleeding, तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए, बहुत खून बह रहा है। यहाँ पे गाइस इसकी गर्लफ्रेंड इसको बॉटल खींच के मार देती है तो इसके पीठ में चोट लग जाता है। तो यहाँ पे ये लड़की बोल रही है कि तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए, बहुत खून बह रहा है। You should go to a hospital, you are bleeding. मैं भी साथ चलती हूँ, I will come along too, I will come along too, मैं भी साथ चलती हूँ। तो ये जाने लगता है तो बोल रही कि मैं भी साथ चलूँगी, I will come along too. घाव बहुत गहरा है, the wound is really deep, the wound is really deep, घाव बहुत गहरा है, the wound is really deep. तुम खून से लथपथ हो लेकिन अस्पताल में नहीं हो। तो यहाँ पे ये पुलिस वाला बोल रहा है कि तुमको इतनी चोट लगी है, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम अस्पताल में क्यों नहीं हो। You are covered in blood but not in a hospital, you are covered in blood, तुम खून से लथपथ हो, but not in a hospital, लेकिन अस्पताल में नहीं हो। You are covered in a blood but not in a hospital, तुम खून से लथपथ हो लेकिन अस्पताल में नहीं हो। तब ये बोल रहा है कि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती सर, मेरे घाव बहुत जल्दी भर जाते हैं। I don't need it sir, my wounds heal really soon. I don't need it sir, my wounds heal really soon. मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती sir, I don't need it sir, मेरे घाव बहुत जल्दी भर जाते हैं। My wounds heal really soon. तब ये बोल रहा है कि कैसे, घाव खाने की आदत है क्या? How use to getting wounds, how कैसे, यूज टू गेटिंग वुंड्स, घाव खाने की आदत है क्या, यूज टू गेटिंग वुंड्स। तब ये बोल रहा है कि जहाँ तक मुझे पता है केवल दो तरह के लोगों को इसकी आदत होती है। As far as I know only two kinds of people are used to it. As far as I know, जहाँ तक मुझे पता है, only two kinds of people are used to it, केवल दो तरह के लोगों को इसकी आदत होती है। Only two kinds of people are used to it, चोर और police, thieves and police, thieves and police, चोर और पुलिस। तुम क्या हो, which one are you, which one are you, तुम क्या हो, विच वन आर यू। तब ये लड़की बोली कि उसकी प्रेमिका ने एक बोतल तोड़ दी और कांच के टुकड़े उसके पीठ में घुस गए। His girlfriend broke a bottle and the glass pieces got stuck in his back. His girlfriend broke a bottle and the glass pieces got stuck in his back. उसकी प्रेमिका ने एक बोतल तोड़ दी, his girlfriend broke a bottle और कांच के टुकड़े उसके पीठ में घुस गए। And the glass pieces got stuck in his back. बस एक छोटी सी गलतफहमी है सर, और कुछ नहीं। It's just a small misunderstanding sir, nothing else. It's just a small misunderstanding sir, nothing else. ये पुलिस वाला इन दोनों को थाने लेके जा रहा है, तो ये लड़की बोल रही है कि it's just a small misunderstanding sir, nothing else, बस एक छोटी सी गलतफहमी सर और कुछ नहीं। वेल गाइज, आज के इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं डेली आपके लिए इसी तरह की वीडियो बनाता हूँ ताकि आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकें। गाइज मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.